नमस्कार, आप देख रहे हैं Dinman Times, मैं आपके साथ रंधिरा। आज हम मौजूद हैं लोजपा रामविलास यानी कि चिराग पासवान के पार्टी ऑफिस में और आज यहां lala lajpat rai की पुण्यतिथि पर उन्हें श्रद्धांजलि कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। आइए हम दिखाते हैं कि किस तरीके से लोजपा नेताओं ने पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि दी है। तो आप तस्वीरों में देख रहे होंगे कि आज लोजपा रामविलास पार्टी की ऑफिस में lala lajpat rai की पुण्यतिथि पर यहाँ पे जो भी नेता हैं वो उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं। आपको बता दें कि lala lajpat rai देश में lal bal pal तीन तिकड़ियों में एक थे और उन्होंने अपना अमिट छाप पूरे देश में छोड़ी थी। उनकी योगदान को अगर हम याद करें तो उसे कभी भुलाया नहीं जा सकता। उनका योगदान आज़ादी की लड़ाई हो या फिर अंग्रेजी शासन के नाकों में दम करना हो, हर मायनों में बेहद ही ख़ास थी और प्रेरणादायक थी। हम आज इस अवसर पे लोजपा कार्यालय में मौजूद हैं और लोजपा प्रवक्ताओं से भी उनकी राय जानेंगे। lala lajpat rai की नाम आते ही पंजाब केसरी, जिन्हें कहा जाता था, साइमन कमीशन की याद आ जाती है। lal bal pal के रूप में वे प्रसिद्ध थे और आज उनकी पुण्यतिथि पर लोजपा नेताओं द्वारा श्रद्धांजलि दिया गया और इस कड़ी में हम उनके साथ मौजूद हैं। बातचीत करने जा रहे हैं प्रवक्ता राजेश भट्ट जी से और जानेंगे कि lala lajpat rai की आज पुण्यतिथि है और प्रदेश नेता हो या फिर नेशनल नेता हो, उनकी पुण्यतिथि पर कितना याद कर रहे हैं, ये आप भी देख रहे होंगे और ये किसी से छिपी नहीं है। लोग भले ही आज़ादी को याद करते हों, लेकिन आज उन्हें क्यों एक तरीके से भूलने की कगार पे पहुंचने लगे हैं। सर, इस पर क्या कुछ कहना है आपका?
देखिए, देश के स्वाधीनता संग्राम में जिन लोगों ने अहम भूमिका निभाई, उसमें अग्रणी पंक्ति में गरम दल के नेता के रूप में पंजाब केसरी lala lajpat rai जी को हम लोग याद करते हैं। और जीवन पर्यंत ब्रितानी हुकूमत के क्रूर शासन के विरुद्ध संघर्षरत रहे और स्वाधीनता आंदोलन के एक बड़े संघर्ष में इनका निधन बहुत क्रूर तरीके से हुआ था। मैं कहूं तो देश के बलिदानी पुरुष के रूप में इन्हें याद करना चाहिए। मैं समझता हूं कि इसी बात को लेकर इनके पुण्यतिथि को बलिदान दिवस की संज्ञा दी गई है और हम एक देश के बड़े स्वाधीनता संग्राम के बलिदानी दिवस के रूप में हम उनके पुण्यतिथि को याद करते हैं। आपने कहा अपने इंट्रो में कि बाल पाल और लाल, तो लाल हमारे देश के लाल पंजाब के श्री लाला लाजपत राय जी को कहा जाता है, बाल बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है और पाल बिपिन चंद्र पाल जी को कहा जाता है। तो मैं समझता हूं कि ये तीनों अपने आप में स्वाधीनता संग्राम में अहम भूमिका के लिए अविस्मरणीय रहेंगे और हम लोग इनके बलिदान दिवस पर, आज उनके पुण्यतिथि पर उन्हें याद करके खुद को गौरवान्वित महसूस करते हैं और उस स्वाधीनता संग्राम को नमन करते हैं जिन्होंने स्वाधीनता संग्राम की बलि विधि पर अपनी जान की कुर्बानी दी थी।